करते हैं छत्तीसगढ़ की, जहां सोमवार को सीएम भूपेश बघेल पेश करेंगे बजट। जी हां, बजट को लेकर कांग्रेस ने अब तमाम तैयारी भी कर ली है। सभी जिलों में कांग्रेसी बजट भाषण सुनेंगे। सभी जिला मुख्यालयों में एलईडी स्क्रीन लगेंगी। सभी जिलों में बजट जश्न भी कांग्रेस मनाएगी। तो सोमवार यानी कि 6 मार्च को सीएम भूपेश बघेल अपना बजट पेश करेंगे और ऐसे में बजट को लेकर कांग्रेस ने तमाम तैयारी भी कर ली है। तो बजट सत्र की शुरुआत 1 मार्च से हो चुकी है। 6 मार्च को भूपेश बघेल वित्त मंत्री के तौर पर बजट पेश करेंगे। ऐसे में बजट को लेकर सभी जिला मुख्यालय में एलईडी स्क्रीन लगाई जाएगी। और चलिए इस खबर पर अधिक जानकारी ले लेते हैं। संवाददाता गौरव शुक्ला लाइव हमारे साथ जुड़ गए हैं। गौरव, कल बजट पेश होना है, एक मार्च से बजट सत्र की शुरुआत हो चुकी है, क्या विशेष तैयारियां इसको लेकर की गई हैं?
जी बिल्कुल, देखिए मुख्यमंत्री <clears throat> बतौर वित्त मंत्री कल अपने शासनकाल का आखिरी बजट प्रस्तुत करेंगे और उसे लेकर तमाम तैयारियां पूरी हो गई है। सरकार ने कहा है कि एक बड़ा बजट होगा और हर वर्ग के लोगों को जोड़ते हुए ये बजट प्रस्तुत किया जाएगा और हो भी क्यों ना, क्योंकि आखिरी बजट है और हर वर्ग के लोगों को उम्मीद है, चाहे कर्मचारी वर्ग के लोगों की बात करें या फिर युवाओं की बात करें या फिर गृहिणियों की बात कर लें, सभी को इस बजट से काफी उम्मीद है और उसके लिए तैयारियां भी पूरी है। संसदीय कार्य मंत्री रविंद्र चौबे ने पहले ही बता दिया है कि वृहद बजट रहेगा जिसमें हर वर्ग के लोगों को देखते हुए बजट रखा गया है। चुनावी बजट भी इसे कहा जा सकता है क्योंकि दो हज़ार तेईस आखिरी नवंबर में छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव होने हैं और उसे लेकर तैयारियां भी हैं, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा चुनावी बजट भी होगा। विपक्ष भी लगातार कह रहा है कि पुराने जो वादे किए थे, जो घोषणा पत्र में वादे किए थे, उसे तो सरकार पूरा करे, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा बजट होने की उम्मीद है और इसे कांग्रेस कहीं भी छोड़ना नहीं चाहता है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम ने आदेश जारी किया है कि सभी जिला मुख्यालयों में जो है एलईडी टीवी लगाई जाए और सभी कार्यकर्ताओं के साथ साथ आम लोगों को लाइव बजट दिखाया जाए ताकि जो बजट की बृहदता रहे उसे लोग देखें और कांग्रेसी कार्यकर्ता भी देखें। जश्न की भी तैयारियां हैं, तो समय रहेगा कल ग्यारह बजे का, जब मुख्यमंत्री बतौर वित्त मंत्री विधानसभा पहुंचेंगे और बजट जो है वो संसद सदन में प्रस्तुत करेंगे।
जी।
जी।
निश्चित ही चुनावी बजट भी होगा, भरोसे का बजट भी होगा, जैसे कांग्रेस कह रही है। बहुत बहुत शुक्रिया गौरव तमाम बातचीत के लिए। पल पल का अपडेट आपसे लेंगे। तो देखिए 6 मार्च यानी कि कल बजट पेश होना है, भूपेश बघेल बजट पेश करेंगे। 1 मार्च से बजट सत्र की शुरुआत हो चुकी है।